जिसने बिहारी लोकगीतों को देश दुनिया तक पहुंचाया। वह बिहारी सिंगर जिसे पद्मश्री से नवाजा गया, जिसने मगही, मैथिली और भोजपुरी को आम लोगों के बीच मिलाया। वह लोक गायिका जिसके गीतों को सुनने के लिए लोग रेडियो में अपनी कान लगा कर रखते थे। बिहारी बेजोड़ के आज के सेगमेंट में बात एक ऐसे बिहारी कलाकार के बारे में जिसने अपनी लोकगीतों से लोगों के भी दिलों पर लंबे समय तक राज किया। इन्हीं लोकगीतों में बेहतरीन योगदान के लिए उन्हें पद्मश्री की उपाधि से भी नवाजा गया था। उन्हें बिहार कोकिला के नाम से भी जाना जाता है। कम उम्र में उनकी शादी हो गई थी, लेकिन उन्होंने संगीत के प्रति अपने प्यार को कभी कम होने नहीं दिया, जिसका परिणाम हुआ कि उन्हें पद्मश्री से भी नवाजा गया। आज हम बात कर रहे हैं स्वर कोकिला के नाम से जाने जाने वाली padmashri Vindhyavasini devi के बारे में। Vindhyavasini Devi का जन्म पाँच मार्च उन्नीस सौ बीस को मुजफ्फरपुर में हुआ था। उनके पिता का नाम था गगत बहादुर। विंध्यवासिनी के जन्म के साथ ही उनकी माता इस दुनिया में नहीं रही। तब उनका लालन पालन, उनकी शिक्षा दीक्षा नानी के घर हुआ था। विंध्यवासिनी के नाना जी भजन गाते थे, तब विंध्यवासिनी भी उनके साथ बैठकर गाना गाने लगी। यहीं से उनका मन संगीत में लगने लगा। जब वह सात साल की हुई तो उन्होंने लोक संगीत की तरफ अपना झुकाव किया और वे गायन में आगे बढ़ने लगी थी। हालांकि विंध्यवासिनी के नाना जी ने गुरु क्षितिज चंद्र शर्मा से सानिध्य में उन्हें संगीत सीखने का मौका मिला। जब विंध्यवासिनी की उम्र महज ग्यारह साल थी तो उनकी शादी सहदेश्वर चंद्र वर्मा के साथ हुई। विंध्यवासिनी के पति पारसी थिएटर के निर्देशक थे। ऐसे में उन्हें ससुराल में भी संगीत का पूरा माहौल मिला। विंध्यवासिनी की उम्र जब पच्चीस साल की थी तो उनका पहला सार्वजनिक कार्यक्रम हुआ, जिसके बाद वह पटना रहने चली आई। यहाँ आने के बाद उन्हें कई सम्मान से सम्मानित किया गया था। जब वह पटना रहने आ ही गई थी तो यहाँ उन्होंने आर्य कन्या विद्यालय में संगीत शिक्षिका के रूप में नौकरी भी मिल गई। इसके बाद साल उन्नीस सौ उनचास में उन्होंने लड़कियों को संगीत सिखाने के लिए विंध्य कला मंदिर की स्थापना की, जो कि भारत खंडे यूनिवर्सिटी लखनऊ से अंगीकृत है। बता दें कि इस संस्थान का संचालन बाद के दिनों में उनकी पुत्री पुष्पा रानी मधु और पुत्र सुधीर कुमार सिन्हा कर रहे हैं। बिहार सरकार द्वारा कई बार बुलाए जाने के बाद उन्होंने कई मंचों पर अपनी प्रस्तुति भी दी। उनकी इसी संगीत रूपक की वजह से आकाशवाणी के पटना केंद्र में उन्हें लोक संगीत संयोजक के पद पर नियुक्ति भी मिल गई। उस समय वे आकाशवाणी के महानिदेशक रहे जगदीश चंद्र माथुर उनकी काफ़ी प्रभावित हुए थे। वे साल उन्नीस सौ उनासी तक इस पद पर बने रहे। इस दौरान उन्होंने मगही, मैथिली और भोजपुरी संगीत में उनके योगदान के लिए उन्हें उन्नीस सौ चौहत्तर में पद्मश्री सम्मान से भी नवाजा गया था। उनकी कला के प्रति समर्पण के लिए संगीत नाटक अकादमी सम्मान से भी नवाजा गया। इतना ही नहीं, गणतंत्र दिवस के मौके पर भी वह अपने पूरे सांस्कृतिक दल के साथ प्रस्तुति दिया करती थी। Vindhyavasini Devi के लोक के प्रति समर्पण को देखते हुए उन्हें बिहार कोकिला के नाम से भी जाना जाता है। Vindhyavasini Devi ने लोक के क्षेत्र में खूब नाम कमाया है। वह देश के साथ साथ विदेश में भी काफ़ी पॉपुलर रही है। साल उन्नीस सौ इक्यानवे में उन्होंने संगीत नाटक अकादमी सम्मान से भी नवाजा गया। साल उन्नीस सौ अंठानवे में मध्य प्रदेश सरकार ने उन्हें अहिल्याबाई सम्मान से सम्मानित किया था। इसके अलावा उन्हें कई और सम्मान से भी नवाजा गया है। अगर हम Vindhyavasini Devi के फिल्मी दिनों को अगर हम देखें तो उन्होंने अपने फिल्मी करियर की शुरुआत मगही फिल्म भैया के साथ किया था। उस फिल्म में संगीत निर्देशक चित्रगुप्त थे। इस फिल्म के गीत के बोल Vindhyavasini Devi ने ही गाए थे। इसके बाद मैथिली फिल्म कन्यादान के लिए संगीत निर्देशक और गीत लेखन का भी कार्य इन्होंने किया था। इस दौरान उन्होंने कई लोकगीतों का संगीत नृत्य रूप में उसका प्रसारण किया, जिसमें वर्षा मंगल, विवाह मंडप, रामलीला, जमुना तीरे बीजे, बसुरिया, डोमचक, भगवान बुद्ध जैसे कई लोक संगीतों का उन्होंने प्रसारण भी किया था। कहा जाता है कि Vindhyavasini Devi ने लोकगीतों में पाँच हज़ार से अधिक गीतों को गाया है। उनके गीतों को लो, के लोग दीवाने हुआ करते थे। जब उनके गीतों का प्रसारण पटना और लखनऊ में रेडियो पर होता था तो जैसे पूरा घर शांत हो जाता था। Vindhyavasini Devi ने लोक की जितने की विधाओं में गीतों को गाया है, लोगों को सबसे ज़्यादा पसंद आया। लेकिन उनके द्वारा जो छठ गीत गाया गया वह आज भी लोगों के कानों में गूंजता है। लोग उसे आज भी उतना ही चाव से सुनते हैं। Vindhyavasini Devi के ही गीतों को बिहार में आगे बढ़ाया शारदा सिन्हा ने। खासकर छठ के गीत और बाद के दिनों में वह खूब पॉपुलर होती चली गई। Vindhyavasini Devi के फणीश्वरनाथ रेणु के उपन्यास मैला आंचल पर बनने वाले फिल्म डॉक्टर बाबू के लिए भी दो गीतें लिखी थी, जिसका निर्देशन आर डी बर्मन ने किया था। अठारह अप्रैल दो हज़ार छह को वह मनहूस दिन आ गया जिस दिन लोक गायिका Vindhyavasini Devi हम लोगों को छोड़कर इस दुनिया से चली गई। Vindhyavasini Devi छियासी साल की उम्र में लोकगीतों को एक नई पहचान देकर हम लोगों से विदा हो गई। वह आज भी हमारे लिए एक शान है और बिहार की एक पहचान है। Vindhyavasini Devi को अगर हम लोकगीतों के बारे में जानें तो शारदा सिन्हा से पहले उन्होंने विवाह गीत और उनके द्वारा गाए गए छठ गीत आज भी जब पुराने दिनों को याद करा देता है, जब वो एक बार कहीं भी माइक पे बज जाए या फिर रेडियो पर जब उसका प्रसारण होता है तो आज भी लोग कान लगाकर Vindhyavasini Devi को जरूर सुनते हैं। तो चलते चलते आपसे एक सवाल कि Vindhyavasini Devi के लोक गीतों को आप किस रूप में देखते हैं, आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं।